माइ दिरे श्ट्रेंट्स आई मोर दर्मिन सर फ्रॉम डियसल इंस्टूट डॉक्टर मुखरजी नगर देली मेरे पेरा दोस्त मैं आपको सिलेवस के बारे में सुने कर प्यास कर रहा हूं कि आप किसी भी एक्जाम की त्यारी करते हो चाहे एसे सीजियल सीपी ओ सीपी ओ यूडिशेरी या किसी एक्जाम के त्यारी करने जा रहे हो या त्यारी कर रहे हो तो आपको मैं इंगलीज के बारे में इंगलीज का सिलेवस के बारे में मैं आपको सम्झाने क्या प्रयास कर रहा हूं तो सबसे पहले पढ़ने से पहले कहीं भी सेंटर जॉइन करने से पह हमें पुछ दें तो आपका जोért यह कि बात करें तो यसमेट र्वन टार्टू आरत्री पिर सुन लो टार्वन है ट्यूटे लूए मुंट टार टू ट्यू स्टाइये लिग्लिप allowed करें च्टिंट मॉइब हन्फ ट्यूजित को थे तो तो UPSC Compulsory में जो आपके syllabus हैं, वो 50 marks के grammar और 250 marks के आपके writing section जैसे essay, precise, comprehension का part होता है, जिसमें 50 नमर के grammar और 25 नमर के writing section होते हैं, इस तरह से CAPF में होता है, जिसमें 200 नमर का होता है, जिसमें 80 marks के essay और 120 नमर का आपका writing का section होता है, बात करें, जुड़ी शारी का, तो वहां भी pure writing होता है, grammar के कुछ एक part होता है, errors पर गारा है, ठीके, तो इस तरह से आप पूरे, जिसमें इसकी त्यारी करते हो, तो उसमें हमने, इंगलिस सुमें, आप वो class दूंगा, चाहे वो classroom class हो, offline class हो, या फिर आपका online class हो, अगर आप class लेना चाहते हैं, online, या offline, या कहीं भी भारत में पढ़ रहे हो, तो आप सबसे पहले इस वीडियो के मादम से, आप एक जागरुक इंसान बन जाओ, आप पहले जाग जाओ, कि आपको चाहिए क्या, clear, तो आपको पहले जागना है, एक जागरुक इंसान बनना है, और जा सबसे पहले जागरुक इंसान बने चार भागों में बाठ दिया, एक पार्ट रख दिया, ग्रामर, सेकंड पार्ट कर दिया, वोकेबलरी, ठीक है, पहला पार्ट ग्रामर, फिर वोकेबलरी, और थार्ड पार्ट ऑब्जेक्टिव, जिसे मल्टिपल च्वाइस होते हैं, और फॉर पार्ट राइटिंग स्किल्स, ठीक बटा, अब मैं एक एक पे डिटेल से चर्चा करता हूँ आपके साथ, सबसे पहले मैं बात करूँ ग्रामर की, चुकि बच्चा करता क्या है, कि कहीं भी पढ़ता है, सबसे पहले वो ग्रामर ही पढ़ना चाहता है, ठीक है, तो ग्रामर में आप क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, फिर मैं एक एक करके सब पे आऊंगा, पहले ग्रामर, फिर वोकाबलरी, फिर आऊंगा ऑब्जेक्टिव और फिर आऊंगा डिस्क्रिप्टिव जो राइटिंग स्किल्स का पार्ट होता है, तो पहले एक ग्रामर पचले जाएं, ग्रामर में सबसे पहले होना चाहिए, एक बेसिक का स्ट्रुक्चर, ठीक है, और बेसिक क्या मतलब हो चाहिए, क्या आपके पास ग्यान हो, subject क्या है, object क्या है, verb क्या है, complement क्या है, clause क्या है, sentence क्या है, समझ पार हो, तो हमने का subject, object, verb, word, clause, even क्ये पता होना चाहिए कि अलफा वेट और लेटर में क्या अंतर है क्लियर तो अलफा वेट क्या है लेटर क्या है हर चीज का घ्यान आपके पास होना चाहिए और इसके लिए मैं जो कराऊंगा कम से कम five classes दोंगा क्लियर बेसिक में उसकी बाद आप ग्रामर सुरू करते हो जैसे ग्रामर में आपने time and tense सुरू किया राइट तो इतना पढ़ने का time and tense पर तो time and tense लोग पहते हैं ताहिए चुका चुकी मैं सब चीज़ पे आप हिंदी नहीं पढ़ रहे हो आपको इंगलिस में काम करना है तो time and tense जैसे present tense, past tense, future तो इस सब पर हम आराम से discuss करेंगे और कम से कम जो धर्मेंसर पहाएंगे वो कम से कम होगा तो बारह से पंद्रह क्लास होगा 12 to 15 classes, tense, time and tense पर दिये जाएंगे इसके बाद आओंगा voice, voice जो होता है active passive पता ही होगा तो active passive voice उक्राओंगा यह आपके SSC और CPO में लगवग 20 marks के होते हैं तो इस में से लगवग मैं कम से कम पहाँगा तो 5 से 7 class पहाँगा, 5 to 7 classes आपका voice का होगा, इसके बाद narration पहाँगा, तो सब से पहले क्या का बेसिक, फिर आपको क्या का, voice, फिर narration, इसके बाद narration कम से 5 से 7 class वहाँ भी लगना है और उसके बाद question tag, क्या का हमने, question tag, और question tag एक से 2 class हम लोग उसके करेंगे, इतना करने के बाद, सिर्फ चैप्टर पढ़ लिया जाए तो काम नहीं होगा, हर एक चैप्टर से, जैसे time and tense, से कम से कम का आप 10 से 15 class, और 3 से 400 questions, 22, 4 से 5 class, 5 से 7 class, तो उसमें लोग कम से कम दाइस से 500 questions, narration, 10 से 500 questions, question tag, 100 से 200 questions, तो सब पर हम लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, question का, clear, इसके तुरंत बाद, जब इतना पार्ट आपने कर लिया, इसके तुरंत बाद, फिर हम लोग क्या करेंगे, कि चुकि टेंस पढ़ लिया, बॉइस पढ़ लिया, इनरेसन पढ़ लिया, अब आपको अंग्रेजी कुछ लिखना आना चाहिए, तो तुरत में क्या करूँगा, कि आपके लिए कुछ राइटिंग स्केल्स डाल दूगा, बेसिक राइटिंग स्केल्स, ताकि आपको बीच में लिखना आ जाए, ठीक है, उसके बाद आपको करेंस दस से पंदरा क्ल पार्ट होगा, उसके बाद अब ग्रामर होना चाहिए, पार्ट वो स्पीच, जैसे नाउन पुर नाउन, तो सबसे उसके बाद फिर सुरू करूँगा नाउन, अब नाउन सुरू किया, तो नाउन कम से कम पराऊँगा, तो आट से दस क्लास, चुकि नाउन अकेला नही है नाउन, चुकि नाउन is nothing, it's the part of three chapters, person, gender, number and case, four होगे, तो person चुकि नाउन का पार्ट नही है, तो नाउन जो सुरू करूँगा मैं, पहले basic नाउन, तो basic नाउन पराऊँगा तिन क्लास, उसके बाद पराऊँगा जेंडर, जेंडर पराऊँगा कम से कम दो क्लास, उसके ब सुरा complete होगा, इसलिए मैंने कहा, नाउन कम से कम 8 से 10 क्लास, ठीक है, अकेला नाउन नहीं होता, चुकि बहुत सारे पार्ट होते हैं, उसके बाद फिर प्रायज आगा आपको आर्टिकल, नाउन के बाद, आर्टिकल, अब आर्टिकल चप्टर बहुत important हम लोग सोते हैं, कर जिसका लाँए अपको इसलिए आपको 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 खोलगा, खूद तो क्म से कーム हम लोग मैंद चार से 5 क्लास तो कच्चे बाद टो प्रोनावम में कि डिगरी क्या होता है इस तरह से positive competitive superlative है ना सारे part तो adjective को प्राओंगा verb अब बहुत important chapter है वर्ब सिर्प नाम का छोटा सा है लेकि वर्ब में क्या प्राओंगा तो principal अग्जलरी भर models semi models और उसमें क्या प्राओंगा main verb auxiliary तो main verb जो प्राओंगा उसके अंत्रके बहुत सारे part होगे effective, जेरंट, participle, possible present participle, past participle, perfect participle इस तरह से एक बड़ा part हो जागा जैसे मैं आपको model से कराओंगा तो वही कम से कम आपका जोगा हो जागा कि पढ़ेंगे एधियर में पढ़ेंगे अंभेर का यूज अद०्वा इंभेर का यो taking और जितना ही पर igh़ां वह आरी इस सारे चैपिटर्थ का कम सक्म से 400 कोस्टन defense परत्थ का इसके बाद में बात करों conjunction है, तो conjunction में कम से कम 4-5 class, preposition है तो preposition में कम से कम 5-7 class, subject by agreement syntax, 3-4 class इस तरह से हम जितने भी chapters करेंगे, सारे chapters को chapters में कम से कम, तो आप मानकर चलू कि प्रते एक chapters, nouns लेकर preposition तक, हर एक chapter wise, आपको 3-4 questions दिये जाएंगे इसके साथ साथ, आपको सारे books भी आपको दिये जाएंगे, जैसे मैं आपको नमूनिक दिखा दूँ, ताकि books भी आपको ध्यान रहे आप इस पर focus भी करते जाओ जैसे हमने क्या को practice के लिए क्या किया हुआ है, कि जैसे मानलों आपने आपको यहाँ पर 9 chapters हो गए, तो 9 chapters से समंधित कम से कम आप online कर रहे होंगे, तो घर पर books आपको मिल जागा, पहुंच जागा, ठीकी बैटा, इस तरह से पुरा syllabus हम लोग complete करेंगे grammar का, clear? आप part 2 में आई, part 2 कहा था vocabulary, आप आई vocabulary बीना grammar का, बीना vocabulary का, इंगलिस कहा है, तो grammar भी आप पढ़ रहे हो, तो vocab चाहिए, अब vocab क्या हो, तो मैं प्रती दीन, not a single day, from first class to last class, मतलब अंतिन class तक, vocabulary प्रती दिन करवाए जाएंगे, इस तरह के vocab का, आपको page मिलेगा, जिसमें 10 to 20 vocabs होंगे, यह आपको व्याद करवाएंगा, और class में पूछूंगा, इसके अलाबा, जो books होंगे, vocab के 3-4 किताब दिये जाएंगे, जैसे vocabulary के books होंगे, advanced vocabulary, उसके साथ साथ basic plus advanced vocabulary, तो और इस तरह से हम लोग vocabulary पर काम कर जाएंगे, और vocab करती दिन कम से कम 10 to 20 minutes vocab काम करेंगे, इसके अलाब vocab का हमें बना रहा हो वीडियो, जो आपको online, offline दोनों मिलेगे, वहाँ पर हम लोग काम करेंगे, ठीक है, अब नंबर पार्ट होता है 3, यहाँ बात हमने करा, पहले grammar फिर vocabulary, थार्ट पार्ट हमने लिया था, objective, अब इतना पार्ट पढ़ लिया, अब आपके ASC में सिर्फ grammar तो पुछता नहीं, ASC में क्या पुछता है, close test, comprehension, sentence rearrangement, common error, fill up the blanks, fill in the blanks, से लेकर के sentence improvement, बहुत सारे पार्ट होते हैं, तो आपको जो जाने की जरू होते है, वो जान एक दिन उस topic को हम highlight करते हैं, जैसे मानलोग close test, तो close test को हम highlight करते हैं, और उस close test को 8 दिन practice करवाते हैं, clear, same pattern, comprehension, आज पाया, तो उसके 8 दिन practice, clear, उसके विक में एक दिन हर चलेगा, और practice 8 दिन लगाता, उसी तरह से PQRS कराया, sentence rearrangement, फिर 8 दिन practice, इस तरह से common error, practice, plus हर दिन test इसके साथ sentence improvement, class, plus practice, तो जितने भी exam के pattern होते हैं, objectives, वो week में एक दिन हम लोग उसको करते हैं, और फिर 8 class लगातार practice करवाते हैं, ठीक है, यह होगा concept, उसको writing skills पर आजाओ, तो अगर मानलोग आप EPSC compassory देना है, clear, या फिर आपको CPF देना है, assistant commandant, या फिर जूडी सरी कर तो उसके लिए क्या है, कि मैं special group से writing skills का एक महिने का batch अलग से देता हूँ, अगर आपके exam हो रहा है तो, ने तो class के part ही आपका सारे part करवा दिये जाते हैं, यह चार section था बेटा syllabus का, इसके अलावे हर Saturday हमें यहाँ पे आपके लिए doubt class देता हूँ, ताकि कोई दिक्कत हो, तो आप कर सकते हो, तो इंग्लिस में होता क्या है, objective, descriptive, grammar, vocabulary, तो लगबग सारे part मैं cover करने का प्रयास करता हूँ, ताकि आपको कहीं भी किसी exam में बैठ जाए, चाहे वो SSC हो, चाहे MTS हो, चाहे bank PO हो, चाहे UPSC compulsory हो, चाहे judiciary हो, कहीं भी आपको problem ना है, ठीकी बटा, इस त टोटल डूरेशन कितना लगा सर, तो टोटल डूरेशन जो आपका कोर्स का होगा, वो मान कर चलो, कि 80, 80 क्लास लेकर के 120 क्लास तक आपका कोर्स जा सकता है, वो डीपर करता है आपके उपर, कि आप कितने दिन में कैसे cover करते हो, ठीके हम लोग क्लास में कोर्स नहीं, बलकि बच्चे पर ध्यान देते हैं, ताकि वो बेतर तरिके से सिख पाएं, यह syllabus हमने आपके लिए प्रोवाइट करवाया है, ताकि आप इसको देखो, और देख करके अपनी त्यारिये स्टार्ट करो, ऐसे नहीं, कहीं भी आप पढ़ रहे हो, कहीं भी क्लास करने के सोच रहे ह तो पहले यह चीज जान लो कि क्या इस सारे चीज कवर किये जाएंगे, अगर कवर किये जाएंगे, then you should join, you should take my class, ठीक है, it's all for today, thank you very much.